Hello Guys, Welcome to Aadhaar Shila Academy Aadhaar Shila Academy में आप सब कस्वागत है जो इस चैनल पर नए है वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल आइकन प्रेस कर दीजे मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आज के सेशन में हम डिसकस करेंगे CBSC के कलास 7 के मैंस का चप्टर 1 इंटीजर जिसमें हम डिसकस करेंगे Exercise 1.4 का Question No. 4 तो चलिए जल्दी से डिसकस कर लेते हैं Exercise 1.4 का Question No. 4 Question No. 4 है Write 5 pairs of integers A, B such that A divided by B equal to minus 3 One such pair is 6 and minus 2 Because 6 divided by minus 2 equal to minus 3 याने कि हमें दो integers दी हैं जो है A और B और हमें इन दो integers के 5 pairs बनाना है और ये pairs ऐसे होने चाहिए कि जब हम A को divide करें B से तो हमें मिले minus 3 और उन में से एक pair हमें Question में ही दे रखा है जो है 6 और minus 2 क्योंकि जब हम 6 को minus 2 से divide करेंगे तो हमें मिलेगा minus 3 तो हमें बाकी के बचे हुए 4 pairs बनाने हैं तो चलिए एक एक करके बाकी के 4 pairs को हम बना लेते हैं तो इन में से second जो pair होगा वो होगा minus 12 और 4 और जब हम minus 12 को 4 से divide करेंगे जिसको हम यहां कर लेते हैं तो हम अंदर लिखेंगे 12 और बाहर आएगा 4 इन दोनों को हम normal number जैसे ही treat करेंगे याने बिना minus के sign के साथ तो 4 की table में 12 जो है वो 3 times आता है और यह जो minus का sign 12 के साथ लगा था यह अब 3 के साथ लग जाएगा तो इस तरह जब हम 12 को 4 से divide करेंगे तो हमें मिलेगा 3 और यह 3 को हम minus के sign के साथ लिखेंगे तो यह हो जाएगा minus 3 minus 12 divided by 4 equal to minus 3 तो यह तो था pair 2 अब देखते हैं pair 3 तो third जो pair होगा वो होगा minus 18 और 6 और जब हम minus 18 को 6 से divide करेंगे तो उसको हम यहाँ कर लेते हैं तो हम अंदर लिखेंगे 18 और बाहर आएगा 6 अब 6 की टेबल में 18 जो है वो 3 times आता है 6 रिजा होता है 18 और यह जो 3 होगा यह हम minus के sign के साथ लिखेंगे तो minus 18 divided by 6 equal to हो जाएगा minus 3 तो यह तो था pair 3 अब देख लेते हैं pair 4 तो हमारा pair 4 होगा minus 21 और 7 और जब हम minus 21 को 7 से डिवाइड करेंगे तो उसको हम यहां कर लेते हैं अंदर हम लिखेंगे 21 और बाहर आएगा 7 और 7 की टेबल में 21 जो है वो 3 times आता है 7 3 जो होता है 21 और यह जो 3 होगा यह हम minus के sign के साथ लिखेंगे तो minus 21 divided by 7 equal to minus 3 तो यह तो था pair 4 अब देख लेते हैं pair 5 तो हमारा pair 5 होगा minus 15 और 5 और जब हम minus 15 को 5 से डिवाइड करेंगे जिसको हम यहां कर लेते हैं तो हम अंदर लिखेंगे 15 और बाहर आएगा 5 अब 5 की टेबल में 15 जो हो 3 times आता है 5 3 जा होता है 15 और यह जो 3 होगा इसको हम minus के sign के साथ लिखेंगे तो minus 15 divided by 5 equal to minus 3 तो बहुत ही easy question था और इसके बहुत ही easy solutions थे तो आज के session के लिए बस इतना ही अब हम अपने next session में मिलेंगे और इसके आगे की जो questions है उनको हम discuss करेंगे तो अगर आपको इस session में कोई video out हो तो comment करके बताईएगा मैं आपके लिए एक अलगसे session बना दूँगा उसमें आपको और अच्छे से explain कर दूँगा तो चलिए मिलते हैं अपने next session में आपको अपके अड़से